Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे यूनिट वन के प्रॉब्लम्स को और ये है अपना numbers up to nine thousand nine hundred and ninety nine. Okay, तो यहाँ पे हम लोग कुछ हाउस को देख रहे हैं और हाउस के नीचे उसका नेम लिखा हुआ है बच्चों का। ओके, ये देखिए, और साथ ही साथ यहाँ पे हाउस के नंबर्स भी लिखे हुए। देखिए हम लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहा गया है ये हम लोग पढ़ लेते हैं। कहता है house numbers of some children are given here. House number दिए हुए। Write the number names of their house numbers in the space provided. The first one is done for you. देखिए यहाँ पे फर्स्ट हम लोग को दिखाया गया है कैसे करना है। तो एक तरफ दिया गया है चाइल्ड का नाम, चाइल्ड नेम, दूसरे जगह क्या दिया हुआ है हाउस नंबर, और तीसरे जगह क्या दिया हुआ गया है नंबर नेम। तो फर्स्ट क्या है रोहित, और रोहित का हाउस नंबर कितना है 246। तो क्या लिखा गया है 246। इस तरह से हम लोग नोट करेंगे। चलिए यहाँ पे हम देख रहे हैं नित्या का हाउस नंबर क्या है। तो नित्या कहाँ है हम लोग ढूंढ लेते हैं। ये देखिए नित्या का हाउस नंबर ये है नित्या, और इसका हाउस नंबर है 862। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं नित्या का हाउस नंबर 862। ये हम लिखेंगे क्या 862 लिख दिए। ओके, और यहाँ पे हमको वर्ड्स में भी लिखना पड़ेगा। तो ये हमने लिख लिया 862। ओके, अब यहाँ पे हम देखेंगे दीपक का हाउस नंबर क्या है, और दीपक का हाउस नंबर यहाँ नोट करेंगे और उसको वर्ड में यहाँ पे नोट कर लेते हैं। आइए, तो ये अपना है दीपक, देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, और इसका हाउस नंबर कितना है तो आप ये नोट कीजिएगा four hundred and four hundred and seventy one. तो चलिए हम लोग नोट कर लेते हैं 471 को। तो यहाँ पे हम लोग नोट कर लेंगे 471, और यहाँ भी नोट करना होगा हम लोगों को। तो ये हमने नोट कर लिया 471। ठीक है, इसी तरह से हम और भी करेंगे। यहाँ पे नेहा का जो हाउस नंबर है वो देख लें क्या है। तो आइए हम नेहा का हाउस नंबर ढूंढें यहाँ से। तो ये हम देख पा रहे हैं नेहा का हाउस नंबर कितना है, ये है 399। तो हम लोग नोट कर लेते हैं, आइए 399 नोट करेंगे। ये हमारा कितना है 399। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं थ्री थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन हमने यहाँ पे नोट किया। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है ना, विक्की का हाउस नंबर नोट करना है। ओके, तो चलिए विक्की का हाउस नंबर देखेंगे कितना है। तो ये हमारे पास विक्की आ गया, ये देखिए विक्की, और इसका हाउस नंबर कितना है 571। तो आइए नोट कर लें 571। ये रहा विक्की का house number 571। Okay, 571।
और लास्ट में हमारे पास क्या होगा, तो लास्ट में हम देखेंगे सोनल का हाउस नंबर कितना है और यहाँ पे नोट कर लेते हैं। तो ये रहा हमारे पास सोनल, सोनल, सोनल कहाँ है जी, इधर है सोनल, ओके। और कितना है तो 148। चलिए हम नोट करेंगे 148। तो ये हमने नोट कर लिया सोनल का हाउस नंबर 148 और यहाँ भी लिख दिया। तो इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन अपना कंप्लीट हो जाता है। अब हम चलेंगे सेकंड क्वेश्चन की ओर। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या करना है, देखिए कहता है write the house numbers of the following children and arrange them in ascending order. Okay, जितने भी बच्चों के नेम यहाँ पे दिए हुए सभी बच्चों के हाउस के नंबर को यहाँ पे नोट करेंगे और फिर उसको हम असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे लिखेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हाउस नंबर नोट करना पड़ेगा। तो आइए हम लोग नोट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखिए रोहित का हाउस नंबर कितना है, 246। तो यहाँ पे 246 लिखिए। सोनल का हाउस नंबर कितना है, 148। तो 148 नोट कर लीजिए। नित्या का हाउस नंबर कितना, नित्या का हाउस नंबर 862 आप नोट करेंगे। फिर दीपक का हाउस नंबर कितना, 471 नोट कर लिए। फिर आपका बच गया नेहा का हाउस नंबर, ये है 399, 399 नोट किए। अब इसको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में करना है, मीन्स सबसे छोटा नंबर को पहले लिखना है और फिर बढ़ते हुए क्रम में चल जाना है। तो सबसे छोटा यहाँ पे क्या है, सबसे छोटा है one hundred and forty eight। तो पहले आप लिखिए 148, फिर आप कॉमा लगा दीजिए। इसके बाद दूसरा नंबर किसका आएगा, 246, तो आप इसको लिखिए 246। इसके बाद कॉमा दीजिए, फिर आपको लेना पड़ेगा 399, तो आप 399 नोट करिए, फिर आप कॉमा दे दीजिए। फिर आप देखिए आपके पास क्या है, 471, 471 नोट कीजिए और लास्ट में नोट करिएगा 862 जो कि सबसे बड़ा है। ओके, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेकंड भी अपना बन गया। अब चलिए हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड पे क्या कहा गया है, ये कहता है arrange the house numbers of the following children on the given abacus. तो यहाँ पे बच्चों के नेम दिए हुए हैं, आप देखिए, और हमको क्या करना पड़ेगा, इसके हाउस नंबर को यहाँ पे नीचे नोट करना पड़ेगा। ये इस जगह पे हमको हाउस नंबर नोट करने हैं और इसको एबाकस में भी हमको दिखाना पड़ेगा बॉल बना करके। क्लियर? तो यहाँ पे देखिए सारे बच्चे के हाउस नंबर हमको यहाँ पे मिल जाएंगे और यहाँ से हम हाउस नंबर को नोट कर लेते हैं। तो आइए हम यहाँ पे नोट कर लें हाउस नंबर को। तो पहला किसका लिखना है, रोहित का, और रोहित का हाउस नंबर कितना है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं 246। तो आप क्या लिखिएगा, 246 लिखिएगा।
इसके बाद विक्की का हाउस नंबर कितना, तो विक्की का हाउस नंबर 571 नोट कर लिए। इसके बाद किसका लिखना है, दीपक का। दीपक का क्या है, 471, 471 नोट कर लीजिए। चलिए अब इसको हमको दिखाना है एबाकस में, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये जो है इसमें हम एक बॉल बनाएंगे यहाँ पर। ओके, मैं थोड़ा सा दूसरा कलर ले लेता हूँ, अच्छा से दिख जाएगा। तो ये हमने कलर ले लिया है। अब देखिए यहाँ पे हमको टू बॉल्स बनाने हैं, टू बॉल्स, और यहाँ पे कितने, four, one two three four balls, और यहाँ पर six, one two three four five six balls बना दिए। ओके, अब यहाँ पे आ जाइए विक्की का, तो फाइव बॉल्स बनाएंगे यहाँ पे, one two three four five balls बना दिए। फिर यहाँ पे seven, one two three four five six seven ball बन गया, और यहाँ पे वन बॉल। इसी तरह से यहाँ पे बनाइएगा आप four, one two three four, और फिर से seven, one two three four five six seven, और यहाँ पे वन। ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया। और ये सारे काम आपको कहाँ पे करने हैं ना, अपने नोटबुक में करने हैं ना, आप सब कॉपी में ये सब काम करेंगे। ओके, नोटबुक में करिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, what is one more than the house number of Rohit. तो रोहित का हाउस नंबर कितना है, उसमें आपको वन ऐड कर देना है और यहाँ पे नोट कर देना है। ओके, तो आप देखिए ये रोहित का हाउस नंबर यहाँ पे दिखाया गया हम लोग को। रोहित का हाउस नंबर कितना है, four hundred, two hundred and forty six. इसमें वन ऐड कीजिए, क्या मिलेगा, टू हंड्रेड एंड फोर्टी सेवन। तो हम क्या नोट करेंगे यहाँ पे, two hundred and forty seven note करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कहता है, what is one less than the house number of Deepak. Deepak का हाउस नंबर में आपको वन माइनस कर देना है। तो दीपक का हाउस नंबर कितना है, four hundred and seventy one, four hundred and seventy one. इसमें अगर आप वन माइनस कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी। तो आप यहाँ पे क्या नोट करिएगा, फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी। तो आप लिखिएगा फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी। ओके, इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव भी पूरा हो जाता है। अभी नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं सिक्स। कहता है how much more is the house number of Vicky than Deepak. Deepak और विक्की ये दोनों का हाउस नंबर कितना कितना है और वो एक दूसरे से कितना ज़्यादा है। तो दीपक का है फोर हंड्रेड सेवेंटी वन और विक्की का कितना है फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी वन। तो यहाँ पे वन हंड्रेड का डिफरेंस है, कितना का डिफरेंस है, वन हंड्रेड। तो हम यहाँ पे नोट करेंगे वन क्लियर। नेक्स्ट देखिए कहता है find the sum, find the sum of the house numbers of Sonal and Nitya. तो सोनल एंड नित्या का हाउस नंबर कितना है, इन दोनों का हाउस नंबर का सम करना है। तो आप देखिए सोनल और नित्या का हाउस नंबर, तो सोनल का हाउस नंबर कितना, सोनल का हाउस नंबर है 148, ठीक है। और नित्या का हाउस नंबर कितना, तो नित्या का हाउस नंबर है 862। दोनों को ऐड कीजिए, आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिल गया 10, कैरी आपका हो जाएगा कितना, कैरी आपका हो जाता है यहाँ पे 1, ओके। अब फिर इसको ऐड कीजिए तो सिक्स प्लस फोर टेन और वन आपने ऐड किया, इलेवन हो गया, इलेवन के लिए वन, फिर यहाँ पे आपको क्या कैरी हो जाएगा, फिर से आपको यहाँ पे वन कैरी हो जाएगा। तो आप फिर से ऐड कीजिए, एट प्लस टू क्या हो गया, टेन, तो आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया ये one zero one zero, okay, one thousand ten आप यहाँ पे नोट करेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं वन थाउजेंड एंड टेन, ओके, ये नोट कर लिए। इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर लास्ट जो कि है एट नंबर, हम लोग कर लेते हैं, इसको हम लोग कर लेते हैं, ओके। आइए ये क्वेश्चन नंबर एट में हम लोग आ गए। अब यहाँ पे क्या कहता है, कहता है write the name of the children whose house number is. वैसे चिल्ड्रन के नेम लिखने हैं जो हाउस नंबर यहाँ पे दिखाया गया है। तो द स्मॉलेस्ट है ना, सबसे छोटा हाउस, सबसे कम हाउस नंबर किसका है, उस बच्चा का नाम यहाँ पे लिखना है। तो आप देखिए ये हमारे हैं हाउस और इसके नंबर्स यहाँ पे है, सबसे कम किसका है, ये देखिए 148, ये कौन है, ये है सोनल। तो हम क्या नेम नोट करेंगे, सोनल नेम नोट करेंगे। तो हमने यहाँ पे नोट कर लिया सोनल, क्या नोट किया, सोनल, ओके। अभी दूसरा हमको क्या नोट करना है, द ग्रेटेस्ट, सबसे बड़ा हाउस, सबसे ज़्यादा हाउस नंबर किसका है, उसका नेम यहाँ पे नोट करना है। तो आइए हम नोट कर लें। तो ये देखिए सबसे ज़्यादा किसका है, सबसे ज़्यादा ये हमारे पास ये देखिए 862 किसके लिए है, तो नित्या के लिए। तो हम लोग क्या नोट कर लेंगे, नित्या, ओके। चलिए हम लोग नित्या का नाम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। ये रहा नित्या, नित्या का नाम नोट कर दिए, ओके। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, question number C, greater than 500 but less than 800। 500 से ज़्यादा हो और 800 से कम हो, ऐसा किसका नंबर है, उस बच्चे का नाम यहाँ पे नोट होगा। तो आइए हम चेक करते हैं। हमारे पास ये रहा लिस्ट, ओके। इसमें से 500 से ज़्यादा होना चाहिए और 800 से कम होना चाहिए। तो ये हमारा है 571 और इस बच्चे का नाम क्या है, इसका नाम है विक्की। तो हम क्या नोट करेंगे, विक्की, ओके।
तो हम यहाँ पे नोट कर लें विक्की, ये लीजिए विक्की का नाम हमने यहाँ पे लिख दिया। अब लास्ट में क्या कहता है, ये कहा गया है बिटवीन 350 एंड 450, 350 और 450 के बीच में जिसका नंबर होगा उस बच्चे का नाम नोट करना है। तो आइए हम चेक कर लेते हैं 350 और 450। तो 350 और 450 के बीच में कौन है, ये देखिए ये है 399। किस बच्चे का नाम है, ये बच्चे का नाम है नेहा। तो हम लोग क्या नोट करेंगे वहाँ पर, नेहा नोट कर लेते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे नेहा का नाम नोट कर देते हैं, ये रहा नेहा। तो इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया ना ये, यस ये हमारा कंप्लीट हो जाता है। आगे हमारे पास है worksheet 1, तो इसको भी हम आगे देख लेंगे। तो हम लोग worksheet 1 के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उसके पहले हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे। ये हमको क्या नोट करना है, ये देखिए ये हमारा हो गया पहला पोजीशन वंस प्लेस कहलाता है, दूसरा पोजीशन क्या कहलाता है टेंस, और तीसरा हंड्रेड्स, और चौथा थाउजेंड्स। ओके, तो इस तरह से हम प्लेस को यहाँ पे लर्न कर लेंगे और यहाँ पे हम नंबर्स को लिखेंगे। तो हमको एबाकस पे रिप्रेजेंट करना है। आइए ये worksheet 1 हमारे पास आ गया है। अब देखिए यहाँ पे कौन सा नंबर दिख रहा है, कौन सा नंबर रिप्रेजेंट हो रहा है, उसका नेम लिखना है। कहता है what number does the abacus show, कौन सा नंबर शो करता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे कौन सा नंबर शो किया है उसको लिखना है। तो ये देखिए थाउजेंड प्लेस पे क्या है, थाउजेंड प्लेस पे 3 बॉल्स है। ओके, तो आप यहाँ पे क्या नोट करेंगे, 3। अब देखिए हंड्रेड प्लेस पे कितना है, 4, तो आप यहाँ पे 4 नोट कर दीजिए। और टेंस प्लेस पे कितने बॉल है, 1, तो आप 1 नोट कीजिए। और इसके बाद यहाँ पे कितना है, 5, तो आप यहाँ पे 5 नोट कीजिए। तो आपका नंबर क्या हो गया, ये हो गया 3415, ओके, 3415 ये हो गया नंबर। इसी तरह से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, तो 2 और ये 5 और ये फिर से 5 और ये 3, क्या हो गया 2553। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ये कितना है, थाउजेंड प्लेस पे 5, तो आप 5 लिखिए। और 100 और टेंस प्लेस पे कोई भी बॉल नहीं है तो 0 रखिएगा, क्या रखिएगा, 0। और ये देखिए आपका क्या है यहाँ पर, यहाँ पर है टोटल 5 बॉल्स, तो आप 5 पुट कर लीजिए, तो क्या हो गया 5005। क्लियर, इस तरह से हमने कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं। तो ये हमारे पास कितना नोट होगा, ये देखिए यहाँ पे कितने बॉल्स हैं, टोटल 6, तो हम 6 नोट करेंगे। और हंड्रेड प्लेस पे कोई भी नहीं है तो ज़ीरो, टेंस प्लेस पे कुछ भी नहीं ज़ीरो, और वंस प्लेस पे कुछ भी नहीं तो ज़ीरो। तो क्या हो गया? सिक्स थाउजेंड्स। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे वन, तो वो एक बॉल है तो वन रखेंगे। हंड्रेड प्लेस पे कुछ भी नहीं ज़ीरो, और ये टेंस प्लेस पे कितने हैं तो one two three four five six seven है। कितने हैं? सेवन है। तो आप यहाँ पे सेवन नोट करेंगे और वंस प्लेस पे कितने हैं? फाइव, तो आप यहाँ पे फाइव नोट कीजिए। क्या हो गया? One thousand and seventy five. आगे आइए, थाउजेंड प्लेस पे कितने ball? Three ball. Hundred place पे कितने बॉल्स? हंड्रेड प्लेस पे फाइव बॉल्स, तो आप फाइव नोट करेंगे। टेंस प्लेस पे जीरो बॉल और वंस प्लेस पे टू बॉल। क्या हो गया? Three thousand five hundred two. Okay, इस तरह से हमने रिप्रेजेंट कर लिया, तो वन नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अभी चलिए हम बात करते हैं सेकेंड नंबर क्वेश्चन की। तो यहाँ पे कहता है represent the following numbers on abacus. तो कुछ नहीं, बस हमको यहाँ पे बॉल्स दिखाने हैं। तो थाउजेंड प्लेस पे कितने बॉल्स दिखाएंगे? Three balls, one two three हो गया। फोर्थ प्लेस हंड्रेड प्लेस पे four, one two three four, और फिर आपका टेंस प्लेस पे टू बॉल्स, और यहाँ पे वंस प्लेस पे जीरो है तो कुछ भी नहीं, रहने दीजिए। इधर आइए, यहाँ पे एट बॉल्स दिखाने हैं, one two three four five six seven eight, eight balls हो गए। और इधर हंड्रेड और टेंस और वंस प्लेस पे कुछ भी नहीं है, जीरो जीरो है तो नहीं नोट करना है। आइए यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे सेवन बॉल्स है तो सेवन बॉल्स को दिखाइए, one two three four five six seven. Thousand place पे, हंड्रेड प्लेस पे वन तो एक बॉल, और टेंस प्लेस पे वन तो एक बॉल, और वंस प्लेस पे एक ही। ओके, ये कंप्लीट हो गया।